ओम स्री गनी साय नमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन मई मंगलवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन जो से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अप आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेथों राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप अपने सभी कार को बहुती बहत त्रीन तरीके से पूरा करेंगे जिस से आपकी छुपी हुई योगता वे प्रतीबा सब के सामने आएगी और मान सम्मान भी बढ़ेगा घर के शुक्षिवदा सम्मंदित वस्तों की खड़ीदारी में भी आज समय व्यतित होगा आप अपने विश्वाश वे कारे चमता द आज उस पर ध्यान केंदरित करें सफलता के योग बन रहे हैं धार्मिक संस्ता के प्रती तन और मन से सहयोग देना आपको खुसी प्रदान करेगा साथी समाज में भी मान सम्मान में व्रद्धी होगी अगर प्रॉपर्टी खरीदने के लिए प्रियास रथें तो आज का द केंदरित करें आज का दिन समाज सेवी संस्ताओं के साथ मदद में व्यतित होगा तता धर्म कर्म संबंदित कारों में आपकी रूची अधिक रहेगी युवावर्ग अपनी मेहनत के अनुरूप सुब परिणाम मिलने से तनाव मुक्त रहेंगे अपनी पिछली गल्तियों से सीख कर आप अपने कारे सम्मंदित योजना में परिवर्ट न लाएंगे जो बहतरीन शाबित होंगे भाई भेनों के साथ चल रहा कोई वाद आपसी समझबूच से आज हल हो जाएगा आज अधिक तरकाम मन मुताबिक तरीके से संपन होते हुए आपको प्रतीत होंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो किसी प्रिय व्यक्ति से मुलाकात खुसी और ताजगी प्रदान करेगी और आप अपने काम पर और अधिक एकागरता से ध्यान दे पाएंगे दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन शिद्ध होगा दोस सकता है इसलिए अपने बजट का दिहान अवश्य रखें नोकरी पेशा व्यक्तियों के लिए तरक्की संबंदित आज योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा परंतु अपने क्रोध और जल्दवादी वाले श्वबाब पर नियंतन रखें आप किसी हैत्पपूर्ण व्यक्ति के साथ भी कोई कहा सुनी होने की आज आसंका है जिससे रिस्ते में कड़वरा हटाएगी दोस्तो साथी साथ दिखावे की वज़े से व्यर्थ की फिजूल खर्ची भी हो सकती है थोड़ा सावधान रहें विद्ध्यार्ति अपनी पढ़ाय के प कोई भी निर्णे आप ना लें किसी प्रिकार का जूटा आरोप प्रित्यारोप आप पर लग सकता है किसी बहारी व्यक्ति की सला पर ध्यान ना देकर अपनी बनाई हुई नीतियों पर ही कारे करें कुछ कारे समय पर पूरा ना होने के कारण आज तनाव रह सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो परिवारिक वातावरण आज खुस नुमा रहेगा साथी बड़े बुजुर्गों का आशिरवाद वे इश्ने परिवार पर बना रहेगा पति-पतिनी के बीच किसी परिवारिक मुद्दे क को लेकर कहा सुनी हो सकती है परंतु जरासी समझदारी से वातावरण पुने सहज हो जाएगा घर परिवार तथा वेपार संबंदित सवी कारों में जीवन साथी का भरपूर शयोग रहेगा और आपसे भावनात्मक संबंद भी मजबूत होंगे परिवार के साथ मनोरंजन वे डिनर के लिए जाना यादगार पलों में सामिल होगा पती पतिनी के संबंदों में नजदी की आएंगी किसी प्रिये मित्र से मुलाकात पुरानी यादों को ताजा करेगी दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस् अज़ना बनाई हैं उस पर एकागर्चित होकर काम करें आमंदनी में आज वरद्धी होगी तथा आएके नए श्रोत खुलेंगे नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों के लिए भी परस्तितियां आज काफी अनुकूल हैं वेवसाइक गतिविदियां पूर्ववत ही रहेंगी मेंटिनेन संबंदित कारों पर खर्च बढ़ सकता है इसलिए अपने बजट का आप ध्यान अवश्य रखें नोकरी पेशा व्यक्तियों के लिए तरक्ति संबंदित आज योग बन रहे हैं ने प्रवाबसाली संपर्क बनेंगे वेपार से संबंदित अधिक से अधिक प्र चार करें वर्तमान परस्तितियां आज आपके पक्ष में हैं आपके सबी काम आज सफल ता पूरुबक पूर्ण संपन होंगे मार्कटिंग संबंदित कारों में आज अधिक समय व्यतित करें तथा अपने संपर्क सूत्रों को भी मजबूत करें इनसे आपको अवस्य ही ला मेहनत पर ही विश्वास रखें किसी के हस्तशेप से आपकी योजनाएवे कारें बिगड़ सकते हैं वैसे तो वैवसाइक गतिविदियां सुचारों रूप से आज चलती रहेंगी कारें छेत्र में हर गतिविदी पर नजर रखें आपकी कोई महत्वपूर्ण बात आज ल दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे दोस्तो आज आपका स्वास्त ठीक रहेगा आज कोई भी स्वास्त संबंदित समस्या आपको परिशान नहीं करेगी सातिसास दोस्तो अपने स्वास्त क और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्तुर रहें दोस्तो ऑब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाई क्या है दोस्तो आज आप इश्राण आदी से निर्वत्र होने के बाद एक नारियल ले जहां दोस्तो उस एक नारियल पर आप शिंदूर से स्वास्थिक बनाएं इसके बाद आप उस नारियल को अपनी समस्त मनों कामनाई मांगते हुए भगवान बजरंग बली जी के चल्णों में अरपित कर दें जहां दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली आपसे बहुत जादा प्रसन होंगे आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल रही हैं या किसी कारण से आपके कोई काम नहीं बन रहे हैं वे सभी परेशानिया खत्म आपके समस्त काम बहुत आसानी से बंत दिचले जाएंगे और आपको ऐसा करने से अवस्ते ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान बजरंग बली कासिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैब जरंग बली अवस्च लिखें और वीडियो